हेलो my dear students, देखिए बेटा आज आपको मैं एक प्यारा सा टॉपिक पढ़ाऊंगा जिसका नाम है nomenclature of ester. Nomenclature of ester बहुत इजी है बेटा, ध्यान सुनिएगा, बच्चों को ना बहुत प्रॉब्लम आती है कि एस्टर की नॉमेनक्लेचर किस तरीके से होंगे और उसमें जब प्रीफिक्स ऐड हो जाएंगे एज ए फंक्शनल ग्रुप तब किस तरीके से उनकी नॉमेनक्लेचर होगी। तो देखिएगा बहुत इजीली आपको समझा दूंगा मैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। नॉमेनक्लेचर डालिए, नॉमेनक्लेचर ऑफ एस्टर। जैसा कि आपको पता है एस्टर क्या होता है, R C double bond O R, ये आपका एस्टर है, ठीक है। <clears throat> सबसे सिंपलेस्ट एस्टर बनाते हैं हम। देखिए ये जो आर होगा ना, ये कार्बन की चेन होगी। क्या होगी? कार्बन की चेन। देखिए बेटा थोड़ा ध्यान से, सपोज कहता हूं मैं कि मेरे पास है C S three C O, ये ये एक मेरे पास एस्टर है, ये वाला पोर्शन आपका एस्टर होगा, ये आपका कार्बन की चेन, कार्बन की चेन। ध्यान सुनिएगा, एस्टर में आपको किस तरीके से नॉमेनक्लेचर करना है। ये आपका C double bond O C दिख रहा है, इसमें आपको CO2 दिख रहा है, ठीक है, CO2 का C दिख रहा है, CO2 का C, CO2 का C किस साइड से कार्बन की चेन से अटैच है? इस साइड से, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन आपका हो गया सफिक्स। क्या हो गया? सफिक्स। तो ये क्या हो गया? प्रीफिक्स। प्रीफिक्स कितने कार्बन का है बेटा? प्रीफिक्स एक कार्बन का। तो एक कार्बन का है तो बोलेंगे इसे मिथाइल। क्या बोलेंगे? मिथाइल। और ये कितने कार्बन का है? दो कार्बन का, तो बोलेंगे इसे इथेनोएट। जैसे कि आपको पता है कि एस्टर के लास्ट में लगता है आपका O8। क्या लगता है? O8। तो दो कार्बन का है तो लिखेंगे इसे इथेनोएट, मिथाइल इथेनोएट, ठीक है। एक और देखते हैं, सपोज ये हो गया हमारे पास, सेम पैटर्न पे आप याद करिएगा, ये CO2 दिख रहा है, CO2 का C किस साइड से कार्बन चीज अटैच है? इस साइड से। तो ये वाला आपको हो गया सफिक्स, ये वाला क्या हो गया? प्रीफिक्स। कितने कार्बन का प्रीफिक्स है? दो कार्बन का, तो बोलेंगे इसे इथाइल। क्या बोलेंगे? इथाइल। और ये दो कार्बन का है तो इथेनोएट। बोलिए बेटा, इथाइल इथेनोएट। और इथाइल इथेनोएट का ना एक कॉमन नेम भी है, इसे बोलते हैं इथाइल एसिटेट भी। क्या बोलते हैं? Ethyl, ethyl acetate. C S three C S two C double bond O O C S two C S two C S three. Ester का CO2 दिख रहा है, किस साइड से कार्बन चीज अटैच है? इधर से। तो ये पूरा का पूरा आपका हो गया एस, एस मतलब, और ये क्या हो गया? प्रीफिक्स। प्रीफिक्स कितने कार्बन का है? तीन का, तो प्रोपाइल, प्रोपाइल, और ये तीन कार्बन का है तो प्रोपाइल प्रोपेनोएट। क्या बोलेंगे इसको? प्रोपाइल, प्रोपाइल प्रोपेनोएट। क्लियर? और देखिए ये है सपोज मेरे पास, ठीक है, या फिर इसको और बढ़ा लेते हैं आगे, ये सी एच टू कर लेते हैं और ये सी एच थ्री, ये C H two C H three, clear है। इसमें आपको दिख रहा है ये एस्टर है, ये आपको दिख रहा है ये कीटोन है, ठीक है। अब एस्टर और कीटोन में ज्यादा प्रेफरेंशियल कौन होता है बेटा? सॉरी एस्टर कौन होता है? एस्टर। तो ये आपका क्या होगा सफिक्स, ये क्या हो जाएगा प्रीफिक्स। ये सी ओ टू दिख रहा है आपको, सी ओ टू का सी, ये वाला आपका सफिक्स हो गया, ये वाला आपका प्रीफिक्स हो गया, ठीक है। एक तो ये प्रीफिक्स हो गया, इसे बोलेंगे इथाइल, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर भी आपके पास जो पेरेंट चेन है, ये आपका फंक्शनल ग्रुप तो क्या हो गया सफिक्स, लेकिन इसके अंदर एक और प्रीफिक्स है। अब कीटोन को एज ए प्रीफिक्स हम बोलते हैं ऑक्सो या कीटो, ऑक्सो या कीटो। हम यहाँ वर्ड यूज करेंगे ऑक्सो, आप कीटो भी कर सकते हो कोई परेशान, लेकिन एनसीईआरटी के अंदर कीटो वर्ड यूज नहीं कर रखा, बस कर रखा है ऑक्सो, क्लियर है। अब ये हो गया इथाइल, ये हो गया आपका क्या ऑक्सो। अब ओ और ई अल्फाबेटिकली पहले कौन आता है? ई, तो इथाइल लिखेंगे, ये हो जाएगा इथाइल। इथाइल किसी कार्बन पे नहीं अटैच है तो इसकी पोजीशन सिग्निफाई नहीं करेंगे, लेकिन ये अब जब इसका करेंगे तो ये पहला हो जाएगा, दूसरा, तीसरा और चौथा। तीसरे पे आपका ऑक्सो लगा है तो थ्री ऑक्सो, और कितने कार्बन का ये? चार का, तो ये हो जाएगा ब्यूटेनोएट, इथाइल थ्री ऑक्सो ब्यूटेनोएट। बोलिए बेटा सही है, क्लियर है? क्लियर। इस तरीके से आप एस्टर की नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं। और देखिए बेटा जल्दी नोट करिए इसको फास्ट। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा बेटा। डन। चलिए ये देखिए, सपोज मैं कहता हूं कि भाई मेरे पास ना ये हो गया एक, ये है एस्टर दिख रहा है, एस्टर का सी किस साइड से अटैच है, तो ये हो गया आपका सफिक्स, और ये कितने कार्बन का हो गया, एक दो तीन चार पांच, तो ये हो गया प्रीफिक्स, तो इसे लिखेंगे पांच का है तो पेंटाइल, बोलिए पेंटाइल, और ये हो गया एक दो तीन तो प्रोपेनोएट, तीन के लिए प्रोपेनोएट। डाउट है किसी को? डाउट बेटा, हाँ या ना? नो? चल जल्दी नोट करिए बेटा इसको। ये हमारे पास एक कंपाउंड है, इसका नाम करते हैं, ठीक है। आपको दिख रहा है ये CO2, CO2 का जो सी है वो किस साइड से कार्बन की चेन से अटैच है, इस साइड से, इधर से तो ओ से अटैच है, ठीक है। तो इधर से ये आपका सफिक्स हो जाएगा। ये कितने का हो गया, एक दो तीन चार, तो ब्यूटाइल, ठीक है, ब्यूटाइल, ये बी से स्टार्ट होगा, ब्यूटाइल।
फिर अब ये आपका बेटा यहां सुनो, यहां सुनो, यहां सुनिए, ये आपका तीन कार्बन की चेन है, वन टू थ्री, टू पे लगा है आपका क्लोरो, ठीक है। अब मुझे पता ही था भाई कि ये बी से स्टार्ट होता है, इसलिए पहले लिख दिया मैंने, ठीक है। इसके बाद आपका बी के बाद सी आता है तो टू क्लोरो, टू, और कितने कार्बन की चेन है, तीन की, तो प्रोपेनोएट। डाउट है किसी को? क्लियर? तो ये आपके एस्टर के नॉमेनक्लेचर है बेटा। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक प्यारा सा कमेंट करके जाइएगा। तब तक के लिए टेक केयर।